ठीक है बच्चों अब आजो example number 4 में, example number 4 में क्या बोला है, find the anti-derivative f of f, मतलब क्या हमें चाहिए, यह जो small f function दे रखा है इसका हमें anti-derivative को इसने क्या बोला capital F, defined by fx is equals to 4x cube minus 6, ठीक है, हमारे पास यह function small f of x क्या given है, 4x cube minus 6, इसके anti-derivative को बोला है capital F, ठीक है, तो हम इसका एक anti-derivative चाहिए, condition और extra क्या दे रखा है, f of 0 is equals to 3, अब देखो, मेरे बात को सुनो, बिल्कुल दिहान से, अगर मेरे पास सिर्फ यह function given होता, और बोलता है कि इसका anti-derivative निकालो, तो anti-derivative निकालते हैं, तो हम क्या होगा, उस case में हमें इस function के कितने anti-derivative आ जाएंगे, उसमें से भी क्या बोला है कि अगर तुम उस infinite anti-derivative में यह condition लगा दोगी, यह क्या बोल रहा है, कि वो जो infinite anti-derivative होगा, उसमें एक ऐसा anti-derivative होगा, जिसमें तुम x का value 0 डाल दोगे ना, तो y का value 3 आ जाएगा, नहीं यार यह बात समझ भी, इसको तुम ऐस से देखो, यह जो मैंने तुम लोग को geometrical interpretation बताया था ना, यह देखो, इसको मेरे बात को ध्यान से सुना, यह जो मैंने तुम लोग को बताया था, इसमें क्या है, कि हमारे पास function क्या है, fx is equal to 2x function है, इसके कितने anti-derivative होगे, infinite anti-derivatives होगे, ठीक है, देख लो यहाँ पे, इन सारे infinite anti-derivatives को मैंने यहाँ पे draw कर रखा है, ठीक है, इसके बीच में भी लाखो parabola बचा हुआ है, बिकॉस यह क्या है, यह तो हमने इसको, vertex को 0 पे माना है, यहाँ पे 1 माना, 0 से 1 के बीच में infinite points है, वो सारे points vertex हो सकते, यहाँ पे तुम सी का value अगर डालोगे न, 1 upon 2, तो मैंने कुछ parabolas बना है, यहाँ पे y-axis पे कितने parabolas बनेंगे, infinite parabolas, कहने का यहाँ पे यह मतलब है, कि यह जो anti-derivative है, x square plus c, यह जो 2x का anti-derivative x square plus c, यह क्या represent कर रहा है, infinite anti-derivatives को represent कर रहा है, जिसके यहाँ पे cut draw है, ठीक है, अब मैं अगर इस function में, जैसे मालो की ऐसे हमारे पास क्या दे रखा है, यह ऐसे function दे रखा है, f of c, x क्या दे रखा है, x square plus c, यह क्या दे रखा है, यह anti-derivative दे रखा है, किसका, 2x का, अगर मैंने अब बोला क्या कि, इस anti-derivative में बोला कि, जब तुम x का value 0 डालोगे, and y का value 0 डालोगे, मतलब ऐसे बोला, f of, यहा पे क्या है, x का value 0, तो यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा, 0, अगर मैंने बोला कि, उस anti-derivative c को एक नट के लिए हटा दो, confusion अभी के लिए ठोड़ा, ठीक है, अगर मैंने बोला कि, f of 0 is equal to 0, मतलब कि, इस infinite anti-derivative में एक ऐसा anti-derivative function है, जो इस condition को भी satisfy कर रहा है, तो वो एक unique anti-derivative होगा, इसको ध्यान में रखना है, यह तो infinite anti-derivative है, उसमें भी एक ऐसा anti-derivative है, जो इस condition को satisfy कर रहा है, जिसमें तुम x का value 0 डालोगे, तो y का value 0 आ जाएगा, तो बताओ वो anti-derivative कौन सा है, तो कोई बात नहीं, निकाल लेंगी, यह हमारा दे रखा न anti-derivative इसमें हमने x की जगह 0 डाला, ठीक है, तो हमें यहां भी 0 डाल दिया, plus c, तो क्या बोलना है, f of 0 क्या हमारा, f of 0 भी तो 0 है, तो इसकी जगह हम क्या लिख सकते, 0, और यही f of 0 y है, तो यहां भी हम 0 is equal to 0 square plus c, तो हमें यहां से c का value क्या मिल गया, 0, अब यह c is equal to 0, यहां जाके डाल देते हैं, तो f of, क्या मिल गया, x क्या मिल गया, हमें x square, देखो, यह एक anti-derivative आ गया, देखो, यह वाला anti-derivative, यह जो parabola है, x square वाला, यह वाला parabola आ गया, देखो, यह जो parabola है, यह भी तो एक anti-derivative है, अब यह anti-derivative में क्या खूबी है, इसके तो infinite anti-derivatives है बट इस anti-derivative में क्या खुबी है कि जब तुम x का value 0 डालोगे तो y का value भी 0 हो जाएगा मतलब कि यह किस से 0,0 से pass करेगा देख लो करभी रहे 0,0 से pass अब अगर मैं तुम्हें बोलो कि x और y का condition बताओ कि यह वाला anti-derivative आ जाए x square plus 2 आ जाए ठीक है तो उसको भी हम कर सकते है मलो कि हमारे पास infinite anti-derivative क्या given है x square plus c इसमें मैं एक condition डाल दू कि f of x के जगा डाल दू root 2 यहाँ पे root 2 डाल दू तो हो जाएगा 2 और यह हो जाएगा 4 हाँ ठीक है x के जगा root 2 डाल दू और f of root 2 जो y के equal होता है उसको मैं 4 कर दू सबसे पहले एक बार और यह क्या है हमारा family of anti-derivative यह क्या हमारा family of anti-derivatives case function का fx is equal to 2x का यह तो infinite anti-derivatives को represent कर रहा है उस infinite anti-derivative में एक ऐसा anti-derivative है जिसमें अगर तुम x का value root 2 डालोगे न तो y का value 4 आ जाएगा एक ऐसा भी anti-derivative है तो उस anti-derivative को बोल रहा है निकालने के लिए तो कोई बात नहीं यहां जो बोल रहा हो वो करो x की जगा क्या डालो root 2 डालो ठीक है तो यहां भी root 2 डालना होग x की जगा तो root 2 का square प्लस c f of root 2 किसके equal दे रखा है 4 के तो यहां 4 डाल दो यह क्या हो जाएगा root 2 का square 2 is plus c तो यहां से हमें c का value क्या मिल गया 4 minus 2 तो 2 अब यह c का value दोबार उठा के कहां डाल दो यहां डाल दो तो हम f of x क्या मिल गया x square plus 2 मतलब यह वाल anti-derivative आगिया यह वाल anti-derivative आगिया तो मेरे कहने का यह मतलब है कि अगर तुम्हें anti-derivative में x is equal to this then y is equal to this अगर ऐसा कोई condition दे रखा है तो वो एक unique anti-derivative आता है वो infinite anti-derivative नहीं हैगा वो क्या हैगा एक unique anti-derivative आएगा समझ रहो ना इस बात को तो यहाँ पर वही चीज है सबसे पहले fx बोल रहा है fx यह function given है फिर यहाँ पर condition दे दिया ना f of 0 is equal to 3 मतलब क्या कि इसके तो infinite anti-derivative आएगे उस infinite anti-derivative में एक ऐसा anti-derivative होगा जिसमें जब तुम x का value 0 डालोगे तो y का value 3 आजाएगा तो उस anti-derivative को निकालो तो कोई बात नहीं पहले हम इसके infinite anti-derivative को निकालते है मतलब family of anti-derivative को निकालते है तो family of anti-derivative का अब तो हमें formula ही पता है क्या होता है integral of fx dx वो क्या होगा 4x cube minus 6 dx कर लिया इसको अलग-अलग कर लिया क्या हो गया 4x cube dx minus 6 dx ऐसे कर लिया अब ये क्या होगा 4 बाहर आ जाएगा तो ये क्या होगा sorry this is 4 यहां से इसको 4 बाहर कर लिया हमने constant को तो बाहर कर लेंगे तो क्या हो जाएगा x cube dx और ये भी constant है तो ये बाहर आ गया 6 तो यहां क्या बचा 1 तो 1 into dx तो ये हो गया 4 इस पर कौन सा फार्मला लगेगा x to the power n का क्या होता है integral का x to the power n का फार्मला क्या होता है ये ही होता है न integral of x to the power n dx ये क्या होता x to the power n plus 1 upon n plus 1 plus c ये होता है न तो यहां पे क्या होगा x to the power 3 plus 1 upon 3 plus 1 minus 6 1 का integral क्या होता x और final last में हम क्या करेंगे c add कर देंगे यह 4 और नीचे का 4 यह cancel हो गया तो क्या हमें मिल गया x cube सौरी कुछ गरबर कर दिया है सौरी यहां पे plus 1 है ठीक है तो यह क्या हो गया यह 4 यह 4 cancel हो गया तो हमें क्या मिल गया x to the power 4 x to the power 4 minus 6x plus c यह क्या मिला हमें यह family of anti-derivative यह क्या हमारा family of anti-derivative of f of x जो किसके equal है 4 x cube minus 6 इस function का जो family of anti-derivative तो यह आ गया बट यह निकालने के लिए नहीं बोल रहा है बोल रहा है कि इस family of anti-derivative में एक ऐसा anti-derivative चिपा बैठा है जिसमें तुम x का value 0 डालोगे तो y का value 3 आ जाएगा तो वो वाला anti-derivative निकालो तो कोई बात नहीं जो बोल रहा है वो डालो c का value आ जाएगा तो वहां से c का value back substitute कर दो तो हमारा वो unique anti-derivative आ जाएगा तो इसको हम कैसे लिख सकते according to question question के अनुसार क्या दे रखा है f of 0 is equal to 3 तो यहां से अगर तुमने बच्चे यह x पे power 3 plus 1 है अगर तुमने x का value यहां पे इसमें देखो x का value अगर तुमने 0 डाला तो यह 0 यह 0 और यह क्या हो गया f of 0 यह डालोगे 0 0 यह क्या हो जाएगा f of 0 f of 0 किसके equal है 3 के तो f of 0 हमें क्या मिला यहां पे f of 0 मिल गया ना यह 0 तो c के equal मिल गया तो c का value 3 आगया समझ मैं ही ना बात यहां पे क्या मैंने किया यहां पे अगर तुमने x का value 0 डालोगे तो f of 0 क्या होगा यह भी 0 यह भी 0 तो c तो f of 0 c के equal मिला और f of 0 किसके equal है 3 के equal है तो c का value 3 मिल गया अब इस c का value को 3 को यहाँ डाल दो, तो क्या मिल जाएगा, मैं f of x, यहाँ मिल जाएगा, x to the power of 4, minus 6x plus 3, यही हमारा answer हो गया, यही हमारा answer हो गया, एक बड़ा और, एक मिनट में, यहाँ पर क्या बोल रहा है, actually मैं क्या बोल रख है, है कि हमारे पास एक function given है, ठीक है, बोल रहा है कि find the antiderivative f, इस function का antiderivative निकालो, कैसा antiderivative निकालो, जिसमें तुम x का value 0 डालोगे, तो y का value 3 आजाएगा, तो हमने क्या किया, सबसे पहले इसके family of antiderivative को निकाल लिया, जो हमें मिला क्या, x to the power 4, minus 6x plus c, अब condition क्या दे रखा है, कि x का value 0 डालेंगे, तो y 3 आजाएगा, तो यहाँ पे हमने इस condition को satisfy किया, तो जैसे ही condition satisfy करेंगे न, इस constant का value आजाएगा, यहाँ पे हमने x का value 0 डाला, तो f of 0 क्या मिला, 0 minus 0 plus c, तो f of 0 हमें c मिला, और f of 0 किसके equal है, 3 के equal है, तो c का value 3 मिला, अब इस 3 को दोबारा यहाँ डाल दिया, तो यह unique आ गिया, एक unique anti-derivative आ गिया, एक single anti-derivative आ गिया, ठीक है, अब इस anti-derivative में क्या speciality है, यह भी anti-derivative है, इस function का, यह भी इस function का anti-derivative है, अब इस anti-derivative में क्या speciality है, कि यह anti-derivative, जो है, 0,3 point से पास भी कर रहा है, यह point, anti-derivative, डाल के देख लो, x का value 0 डालो, तो y 3 आ जाएगा, देख लो डाल के, यहाँ पे x का value 0 डालोगे न, तो f of 0, क्या मिलेगा, 0 माइने 0 प्लस 3, और f of 0 क्या होता है, why होता है न, तो इसका मतलब क्या होगा, कि यह जो family of anti-derivative है, वो 0,3 point से पास भी कर रहा है, यह इसका मतलब होगा, ठीक है, तो समझ में आ गया होगा, ठीक है बच्चों, यह हो गया हमारा example number 1 भी हो गया, 2, 3 and 4, इसके बाद हम लोग next में आते हैं, remarks, NCIT में कुछ remarks दे रखे हैं, ठीक है, उसको मैं बता दे रहा हूँ, NCIT काफी important book है, इसके हर एक, इसमें क्या बोलता हूँ, हर एक word में meaning चिपा होता है, तो उसके लिए करना क्या होगा, कि हमें काफी 12 की से, NCIT book का अगर तुम study करोगे, तो बहुत कुछ इसमें मिल जाएगा, ठीक है, तो next video में हम लोग क्या start करेंगे, इसके remarks से start करेंगे, उसके बाद फिर हमारा एक next topic है, comparison between differentiation and integration, उसे करेंगे, फिर exercise 7.1, ओके,